नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 14 अक्टूबर 2023 शनिवार का दिन है। आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि नक्षत्र है हस्त। वैद्यती नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह तैंतालीस से दोपहर बारह तीस तक। राहु काल का समय सुबह नौ बजे से सुबह दस तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे विघ्न आ सकती है। बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा है। जो भी आपके कार्यों की रुकावटें थी आज वो समाप्त हो जाएगी और धन भी आ रहा है। अगर आप विद्यार्थी हैं, स्कूल कॉलेज में पढ़ाई करते हैं, तो खासकर सीनियर का सम्मान कीजिएगा, क्योंकि वे आगे चलकर आपके काम ही आएंगे। किसी काम में अगर फंसे हुए हैं, नहीं हो पा रहा है, तो उसमें आज सफलता मिल रही है, वो कार्य आपका आसानी से बन जाएगा। तो धन लाभ के योग हैं, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान भी आज आपको प्राप्त होगा। आपका प्रभाव, आपके प्रताप में वृद्धि होगा। आप अपने परिजनों पर भरोसा आसानी से जीत पाएंगे और मित्रों के साथ कुछ खूबसूरत वक्त गुजारेंगे। वैसे तो मौज मस्ती करने का भी समय है और ये खासकर आज किसी काम को लेकर परेशान थे वो समस्या तो समाप्त होगी। आज निर्धन को अगर कुछ दान कर पाए तो आपके लिए अच्छा है। आज क्या ना करें, घर में किसी अपने से झूठ मत बोलिएगा। अब देखिए, आप जिस भी काम में बहुत दिनों से जुड़े हैं, मेहनत जारी रखें। काफ़ी समय से चली आ रही परेशानी समाप्त है। बेरोजगारों को आमदनी भी बढ़ेगा और उचित साधन सुलभ होंगे, यानी कि रोजगार प्राप्ति के अवसर मिलेंगे। और आज कार्यों में व्यस्तता है, जिस कारण हो सकता है अपनों को उतना समय न दे पाए, लेकिन थोड़ा उनके लिए भी समय निकालिएगा। आर्थिक क्षेत्र में सफलता प्राप्त होने की संभावना है। अगर आप किसी नदी को क्रॉस कर रहे हैं आज के दिन, तो बहते हुए पानी में तांबे का सिक्का डाल सकते हैं। तांबे का सिक्का ना हो तो एक रुपये का कॉइन ही डाल दीजिएगा। आज मित्रों से सहयोग मिलेगा। पैतृक संपत्ति के संबंध में पारिवारिक जनों से बातचीत हो सकती है। नए धन प्राप्ति के स्रोत की तलाश करेंगे और ये यहाँ पर आपको सफलता प्राप्त भी होगी। अब दूसरी तरफ आज के दिन नौकरी करते हैं तो काम का बोझ थोड़ा सा है। समर्थन के लिए अपने सहकर्मी वरिष्ठ तक आप पहुंचने का प्रयास करें। संभव हो तो कुछ कार्यों को दूसरों को सौंपने का भी विचार कर सकते हैं आप। वैसे तो धन सम्मान यश कीर्ति बढ़ेगा और आज भाग्य का साथ मिलेगा। धन लाभ के साथ वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखें। विपरीत परिस्थितियों का नहीं तो सामना करना पड़ेगा। सैर सपाटे के भी योग इसमें बने हुए आपके लिए अच्छा है वक्त कुल मिलाकर। शुभ रंग सफेद भाग्य साथ निभाएगा करीब बहत्तर प्रतिशत और भाग्यांक नौ है। तो व्यस्त दिनचर्या है, लेकिन फिर भी आपका स्वास्थ्य ठीक है। पर धन के मामलों में किसी पर भरोसा ना करें, धनहानि हो सकती है, कोई आपको धोखा दे सकता है। इस मामले में आपको सतर्क रहना है। जितना सतर्क रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें, खुश रहें। और आज शाम के समय घर में मेहमान आ सकते हैं। हालांकि प्रेम मोहब्बत के मामलों में थोड़ी मुश्किलें हैं, हो सकता है आप व्यस्त हैं तो उनको समय नहीं दे पाए।
यात्रा वगैरह ठीक है, आनंददायी है। जीवन साथी की वजह से थोड़ा सा मानसिक अशांति है, लेकिन देर शाम सब कुछ ठीक हो जाएगा। थोड़ा सा वक्त अकेले में गुजारिए, सुकून से कुछ सोचिए, समझिए, अगर कुछ बुरा हो रहा है उसको ठीक करने का प्रयास कीजिए और तभी आप जीवन को नज़दीक से जान पाएंगे और तभी आपको रिश्तों का सही महत्व भी पता चलेगा। तो कुल मिलाकर आज उत्तम है, एक दो जगह आपको ध्यान रखना है और हम आपसे विदा लेते हैं। लाइव से मैच करो तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।